नमस्कार दोस्तों मेरे श्यूर्पएब फिर से आपनों का बहुत बहुत स्वागत है मैं आप लोग के लिए कुछ इंपोर्टेंट फ्रेजर वर्ब्स लग्या ही हो जो की बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है क्लास 10 का एक्जाम होने वाले हैं और उनकी फ्रेजर वर्ब उ फर्स्ट हमारा होता है इसा फर्स्ट जो है इंपोर्टेंट हो है केरियाउट ठीक है केरियाउट मतलब क्या होता है केरियाउट मतलब होता है पालन करना या किसी ने बता दिया कि मतलब किसी ने कुछ निर्देश दिया तो निर्देश के अनुसार कारे करना किसी ने जो ब carry out my order, मतलब मेरी order का पालन करने के लिए वो तयार हो गया, he agreed to carry out my orders, हो गया, यह इतना आपको लिखना है, इसे आपके marks मिल जाएंगे, अगर आता है carry out, ठीक है, फिर second होता है, इसी में carry on, carry on मतलब आपने बहुत बार ऐसे सुना होगा, कि carry on your work, आप जो भी कर रहे हो, carry on रखो, मतलब करते रहो, जारी रखना, continue करना, ठीक है, तो carry on मतलब क्या होता है, जारी रखना या continue करना, you can carry on your work, मतलब कुछ भी आप इस तरीके से अपना भी बना के लिख सकते है, कोई जरूरी नहीं कि यही लिखना है, but carry on बहुत easy word है, तो अगर आता है, तो इसे छोड़िएगा मत, carry on मतलब क्या होता है, जारी रखना, मतलब continue कर, आगे काम को करते रहना, you can carry on your work, उसके बाद next है, हमारा come across, अचानक मिलना, मतलब कोई friend, अगर आप कही चा रहे हैं और अचानक आप से मिल जाए, तो इस तरीके से आपको लिखना है, इसका जो वाक्यों में प्रयोग है, वो, I came across my old friend in the fair, fair मतलब क्या होता है, मेला, तो मेले में मैं अपने friend से अचानक मिल गया, तो I came across my old friend in the fair, ठीक है, ऐसे आपको लिखना है, second, उसके बाद fourth number हमारा हो जाएगा, come about, come about मतलब मतलब गटित होना, how did this evil event come about, मतलब यह कैसे हो गया, इस तरीके से बोलते हैं, कैसे घटित हो गया, मतलब यह काम कैसे घटित हो गया, यह जो भी कारी अगर कोई बोलता है, तो इसको आपको लिखना है, अपने वाकियों में प्रयोग करना है, तो यह कैसे घटित हो गया, तो लिखेंगे आप, how did this evil event come about, तो फिर इसके बाद next हमारा जाता है carry-off, carry-off मतलब जीतना, ठीक है, तो मतलब जैसे जीतते हैं, प्राइस काफी जादा, तो उसको बोलते हैं, वह अला होता है, यह carry-off मतलब जीतना होता है, he carried off most of the prizes, मतलब उसने बोखोट सारे prizes जीते हैं, तो इसको आपको इस तरह के से meaning इसको अपने वाकियों में प्रयोग आएगा ही, तो लिख सकते हैं, तो carry-off हो गया, come about हो गया, come across हो गया, carry on हो गया, और carry-out हो गया, तो यह कुछ इंपोर्टेंट फ्रेजल वर्ब्स है, जो आपको एक्जाम में, इक में भी possible की देखने को मिल जाए, तो यह पढ़ लिजेगा, और अगर और और भी फ्रेजल वर्ब्स चाहिए होगे, तो आप मुझे कॉमेंट करके बता सकते हैं, वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो के लाइक कीजेगा, share कीजेगा, चैनल पर ना है, हैसे चैनल को subscribe कर लिजेगा, मैं मिलूंगी आप लोको से अपने एकली अच्छे से तयारी किजेए, अच्छे से एक्जाम देचिए, थैंक यू, थैंक्स फो वाचिए